Hey everyone, this side Rohit Rathore and you are watching apni kaksha for commerce. So so, हाँ यार मुझे पता है काफ़ी टाइम से लॉन्ग वीडियो नहीं आ रहा है तो उसके पीछे का एक रीज़न है यार जो ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर को मेरा कैट का पेपर है तो यार मैं उसको लेकर थोड़ा सीरियस था। इसी कारण से आप लोगों के लिए लॉन्ग वीडियो नहीं ला पा रहा था पर जो आपका शॉर्ट कंटेंट है आपका जो क्विक रिविजन सीरीज है वो डेली अपलोड हो रहे हैं आप लोगों के लिए। और होप यार आप लोगों की प्रिपरेशन भी काफ़ी तगड़ी चल रही होगी क्योंकि आप लोगों की एग्जाम में आप ज़्यादा टाइम नहीं बचा है आप लोगों के जो बोर्ड्स के term 1 होने वाले हैं। क्या एग्जाम देने से पहले हमें अपने आप से कुछ चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। तो अगर आप term 1 देने जा रहे हैं तो उसके पहले खुद से यार ये पांच क्वेश्चंस आप पूछें यार, हम उस एग्जाम में कैसा परफॉर्म करेंगे यार, ये सारी चीज़ें कुछ फैक्टर्स पर डिपेंड होती है यार। हम आज ऐसे कुछ पांच क्वेश्चंस और सिचुएशन डिस्कस करेंगे यार जो हमें खुद से पूछनी चाहिए कि क्या हम इस एग्जाम के लिए रेडी हैं, हम किस लेवल पे इस एग्जाम के लिए रेडी हैं। तो यार सबसे पहला क्वेश्चन यार जो मैं मेनली बिजनेस स्टडीज को लेकर करूँ, ये बाकी सब्जेक्ट्स पे भी एप्लीकेबल होता है, क्या मैं सारी चीज़ें अंडरस्टैंड कर रहा हूँ या सिर्फ उन्हें रट रहा हूँ? क्योंकि किसी भी चीज़ को अंडरस्टैंड करके पढ़ने में और रटने में काफ़ी अंतर होता है यार। जब आप अंडरस्टैंड करके पढ़ते हो, किसी चीज़ को अंडरस्टैंड करते हो तो वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में हमेशा के लिए रह जाती है यार, तो आप एग्जाम में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर पाते हो। आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा अगर आप लोगों को कोई चीज़ें समझ में नहीं आ रही, सो मेनली यार ये चीज़ें मैं बिजनेस स्टडीज के लिए बोल रहा हूँ, तो उन्हें रटे ना यार। मैंने मैंने अपने चैनल पे काफ़ी Short tricks, काफ़ी क्विक रिविजन सीरीज इन चीज़ों के लिए मैंने शेयर कर रखी है, आप उन्हें प्रीफर कर सकते हैं। पर किसी भी चीज़ को यार अगर आप रटोगे तो अब वो आप उसे शॉर्ट टर्म के लिए याद रख सकते हैं यार, पर हो सकता है एग्जाम के पहले आप उन्हें भूल सकते हैं। पर हाँ, काफी लोगों की मेमोरीज अच्छी होती है, बट ये मोस्ट ऑफ द केसेस में काम नहीं करती है चीजें। बिजनेस स्टडीज की बात करें तो यार काफी ईजी सब्जेक्ट है। अगर आप इसमें हर सिचुएशन में अपने आप को रख के देख सकते हैं कि अगर मेरी एक कंपनी होती है तो मैं किस टाइप से अपने प्रोडक्ट्स लाता, किस टाइप से बिल्ड करता, अपना ऑर्गेनाइजेशन एनवायरनमेंट क्या होता, आप हर चीज अपने आप से पूछ के इस चीज को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो बिजनेस स्टडीज एक काफी ईजी सब्जेक्ट हो जाता है अगर आप इसे अंडरस्टैंड वे में, ईजी वे में पढ़ते हैं तो। सो यार दूसरी चीज हमें खुद से ये पूछना चाहिए, क्या मैंने अपने सारे डिस्ट्रैक्शन हटाए हैं कुछ शॉर्ट टर्म के लिए ही सही है यार, मैंने कंप्लीटली इन डिस्ट्रैक्शन को अपनी लाइफ से हटाया शायद, क्योंकि यार एग्जाम्स बहुत पास है, चाहे किसी भी टाइप के डिस्ट्रैक्शन हो यार, आपके सोशल मीडियाज हो गए, आपके मोबाइल फोन हो गया, सोशल कनेक्ट्स हो गए, रिलेटिव्स हो गए, मैरिजेस हो गए, यार इन चीज़ों को थोड़ी थोड़े दिनों के लिए मिनिमम एक मंथ है यार इन एग्जाम्स के खत्म होने तक यार सारे डिस्ट्रैक्शंस पूरी तरह खत्म कर दो यार। सो यार ये नहीं होना चाहिए कि किसी बंदे या बंदी की कॉल आ रही है तो भैया नोटिफिकेशंस आ रहे हैं तो पहले मैं मैसेज पढ़ लेता हूँ फिर बाद में अपनी पढ़ाई करूंगा, तो नहीं यार, ये थोड़ी सी डिस्ट्रैक्शंस भी आपका पूरा दिन खराब कर सकती है और एक एक दिन यहाँ पे यार कीमती होते जा रहा है आपके लिए जैसे जैसे एग्जाम्स पास में आ रही है। तो अगर आप इस टाइप की किसी भी रिलेशनशिप्स में भी हैं तो यार एक दूसरे को अंडरस्टैंड करो, आप भी किसी को परेशान मत करो और उन्हें भी समझा दो यार कि अभी कुछ टाइम के लिए यार एटलीस्ट ये आपका गोल्डन पीरियड है, इसमें आप अपनी सिर्फ स्टडीज पे ध्यान दो यार थोड़े टाइम के लिए, ना आप दूसरों को परेशान करो ना खुद परेशान दूसरों के कारण खुद परेशान हो, क्योंकि आपकी term 1 के मार्क्स भी यार आपको फाइनल रिजल्ट्स पे इफेक्ट कर सकते हैं। तो आपको मोस्टली अपने सारे डिस्ट्रैक्शंस कट करने कुछ दिनों के लिए बात है।
वो क्वेश्चन थर्ड यार, ये मेरा सबसे फेवरेट क्वेश्चन है यार, क्या मैं उतने सैंपल पेपर्स लगाए हैं मैंने, क्या अभी भी सैंपल पेपर्स लगा रहा हूँ? यार सैंपल पेपर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं हर बार हर वीडियो में ये बोल रहा हूँ, आप सैंपल पेपर्स आप लगाओ, जितने ज़्यादा सैंपल पेपर्स आप लगाओगे आपको उतने टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे, वेराइटीज मिलेगी क्वेश्चंस में, आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, आप टाइम मैनेजमेंट करना सीखोगे। आप जितने क्वेश्चंस लगाओगे, आप जितने ज़्यादा क्वेश्चंस लगाओगे उतना आपका रिजल्ट में इंप्रूवमेंट होगा। तो जितने सैंपल पेपर्स हो सकता है आप लगा लो। मैंने कुछ रिलेवेंट MCQ'S की वीडियोस बनाई है, आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं यार, इन्हें भी सॉल्व करके देख सकते हो, आपको वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस मिलेंगे, आपको आइडिया होगा, आपको कॉन्फिडेंस आएगा। और मोस्टली यार आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप दिन के टाइम में ही पढ़े। कई बच्चे बोलते हैं भैया हम रात में अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। हाँ मैं मानता हूँ कई बच्चे रात में पढ़ाई कर सकते हैं, पर आप मोस्टली आप दिन का टाइम प्रीफर करो यार, क्योंकि आपको अगर दिन में नींद आएगी तो आप एग्जाम में कॉप अप नहीं कर पाओगे यार। आप अभी से रूटीन बनाओ कि मैं दिन में जागकर पढ़ाई करूँ, रात में अपना आराम करूँ। मिनिमम आप सात से आठ घंटे की स्लीप यार आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इस टाइम पीरियड में, क्योंकि आपको फोकस लेवल अपना अच्छा रखना है, अपना अपने आप को हेल्दी रखना है। सबसे बड़ी बात बीमार नहीं होना है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टाइम पीरियड चल रहा है। आपको ना आप लोगों को अनहेल्दी रहना है, ना अपना फोकस कम करना है, ना आपको डिस्ट्रैक्शन करना है। आपको ये सारी चीजें देखकर चलनी होगी। लोगों को प्रेफर करूंगा कि आप दिन का टाइम ले यार पढ़ने के लिए, किसी भी टाइप की स्टडीज के लिए, और हो सके उतने ज्यादा आप सैंपल पेपर्स लगाएं। सैंपल पेपर्स आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन को एक अलग लेवल पे ले जाने में हेल्प करती है। कुछ सैंपल पेपर्स मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप पे भी डाल रखे हैं, अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। और आपका फोर्थ क्वेश्चन है, खुद से पूछो क्या मुझे जो टॉपिक्स आते हैं मैं उन्हें और पॉलिश कर रहा हूँ, या फिर जो मुझे टॉपिक्स आते हैं मैंने उन्हें ध्यान ही नहीं दिया पिछले चार हफ्तों से, दो हफ्तों से मैंने पढ़े ही नहीं है। तो यार आप कोई भी नया टॉपिक न मत लेना अभी, क्योंकि जितने ज्यादा नए टॉपिक्स आप लोगे उतने कंफ्यूजन होगा। नए टॉपिक्स को यार आप कॉप अप नहीं कर पाओगे, आप उतना टाइम नहीं बचा कि आप नए टॉपिक्स को कॉप अप करो। आपको जो टॉपिक्स आते हैं उन्हें और पॉलिश करो, उन्हें इतने अच्छे से कर लो। आपसे नींद में भी पूछे तो आप उसका आंसर विद इन सेकेंड्स दे दो। तो यार इतने पॉलिश कर लो, जो भी आपको टॉपिक्स आते हैं, जो, जो चीज आपने पहले से पढ़ रखी है उन्हें और पॉलिश करो, उन्हें वो और अच्छे से उन पर टाइम स्पेंड करो, रिलेटेड सैंपल पेपर सॉल्व करो। कोई भी नया टॉपिक मत लेना, इससे आप, इससे आप लोगों की एग्जाम प्रिपरेशन में इफेक्ट होगा, आप लोगों के रिजल्ट पे इफेक्ट होगा। और अगर आपका रिजल्ट इफेक्ट होता है तो यार आप उसी के लिए पढ़ रहे हो ताकि आपका रिजल्ट अच्छा हो। तो यार अगर आप लोग पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हैं, आप कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई भी डाउट पूछना चाहते हैं, तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी यहाँ पे है, आप पर्सनली कनेक्ट हो सकते हैं मुझसे। इंस्टाग्राम आईडी मैं यहाँ स्क्रीन पर डाल दूंगा। क्वेश्चन है क्या मेरा डेली रूटीन बढ़िया है, क्या मैं टाइम मैनेज कर पा रहा हूँ अपनी स्टडीज को लेकर, जब भी मैं सिंपल पेपर सॉल्व कर रहा हूँ तो क्या मैं विद इन टाइम उन्हें पूरा कर पा रहा हूँ, क्या मेरा डेली रूटीन अच्छा है, मैं सुबह टाइम पे उठ रहा हूँ, रात को टाइम पे सो रहा हूँ, क्या नाइट स्टडीज तो नहीं कर रहा हूँ, क्या लेट नाइट जाग के सोशल मीडिया पे टाइम तो नहीं स्पेंड कर रहा हूँ। थोड़ा अपने आप को रिफ्रेश करने के लिए कुछ मैक्स टू मैक्स एक आवर यार आप दे सकते हैं अपने मोबाइल फोन्स को या किसी भी टाइप की चीजों को। पर यार अगर आप लेट नाइट जाग करके अगर इस गोल्डन पीरियड को बर्बाद कर रहे हो तो यार ये मत करो, अभी भी टाइम है, थोड़ा अपने स्टडीज पे ध्यान दो, अपना डेली रूटीन बढ़िया करो। अगर आप अभी रात में जाकर स्टडीज कर रहे हो तो यार ये आपके लिए बेकार बात है, क्योंकि आपको दिन में अल्टीमेट एग्जाम देनी है, तो आपको रात को थोड़ा स्लीप ले, दिन में जल्दी उठे, तो सुबह आप फ्रेश इन्वायरमेंट में थोड़ी वॉक लें यार आप। तो यार अपना टाइम मैनेजमेंट और डेली रूटीन को बढ़िया से लाइन पे लाएं यार। अगर आप डेली रूटीन बढ़िया रखेंगे तो आपको एग्जाम्स भी बढ़िया आएगी, आप उससे आपका रिजल्ट भी इफेक्ट होगा और आपका रिजल्ट में जो मार्क्स होंगे, एग्जाम्स की प्रिपरेशन आपकी नेक्स्ट लेवल पर जारी होगी।
हर बच्चा टॉप नहीं कर सकता, पर जितने ज़्यादा आपके अच्छे मार्क्स होंगे आपको फ्यूचर में उतने ज़्यादा एडवांटेज हो रहे होंगे। क्योंकि ये ट्वेल्थ के मार्क्स मेरे लिए पर्सनली कोई ज़्यादा मायने नहीं रखते, पर अगर आप ट्वेल्थ में, जैसे मैं एमबीए के लिए जा रहा हूँ, यहाँ आप लोगों की प्रोफाइल देखी जाती है, आपके एकेडमिक्स देखे जाते हैं, आपके पास्ट में टेंथ ट्वेल्थ आपके ग्रेजुएशन में कितने मार्क्स हैं, ऐसी चीज़ें देखी जाती है। अगर हाँ आपका और कुछ प्लान है, अगर फ्यूचर में आपका खुद का बिजनेस का है तो हाँ हो सकता है आपका कुछ अलग प्लान्स हो। एक्सेप्शनल केसेस में ये चीज़ें काम नहीं करती, पर आपको आपकी ट्वेल्थ होती है तो ये कुछ थोड़े लोगों को बताने में आती है, हाँ मैं ट्वेल्थ में, और आपको भी अंदर से एक एनर्जेटिक वाइब और एक कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ मैंने पहले भी अपने अच्छा तगड़ा कर रखा अपना एकेडमिक्स एकेडमिक्स में, मैं आगे फ्यूचर में भी अच्छा कर पाऊंगा। यार अगर आप लोगों को ये लगता है कि हाँ ट्वेल्थ की एग्जाम हो जाए, हमारे ट्वेल्थ हो जाए उसके बाद मजे, तो यार मोस्टली आपकी जो रियल स्ट्रगल्स होंगे जो लाइफ में चालू अब होंगे यार, क्योंकि हमें हमेशा से बताया जाता है कि आपको सिर्फ ट्वेल्थ तक पढ़ना होता है, उसके बाद आपको लाइफ में ज़्यादा इंजॉयमेंट्स होती हैं, आपके लाइफ में इतनी बाउंडेशंस नहीं होती है। तो हाँ हो सकता है, पर आपकी जो आपकी जो बेस्ट लाइफ होती है यार टिल ट्वेल्थ, आपके फ्रेंड्स, आपके कलीग्स, आपकी फैमिली, सब लोग यार ट्वेल्थ तक होते हैं, वो ज़्यादा इंजॉयबल होती है। जैसे जैसे आप अपने ग्रेजुएशन के लिए जाएंगे, मास्टर्स के लिए जाएंगे, तो आप आपकी लाइफ में आपके ऊपर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज आएगी, आप मेच्योर होते जाओगे, तो यार समय के साथ आप चेंज होते जाओगे, तो आपके पास खुद की डिसीजन मेकिंग स्किल्स होगी। हाँ आप अपने डिसीजन खुद ले रहे होंगे, पर आपके लाइफ में उतना इंजॉयमेंट नहीं रहेगा जितना आप पहले करते होंगे, जितना आपने ट्वेल्थ तक करा या उसके पहले करा। लाइफ एकदम से चेंज होती है यार आपके ट्वेल्थ के बाद, जब आप कॉलेज में जाते हो, बाकी आपकी लाइफ वैसी कंटिन्यू होती है, नए स्ट्रगल्स आते हैं, हम उन्हें फाइट मार के और आगे बढ़ते हो, तो हमें एक नया एक्सपीरियंस लेने को मिलता है। Life is all about experience. ऐसे ही तगड़ी मेहनत करते रहिए। Wish you all the best for your exams. और यार अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यार आगे आने वाले वीडियोस में हमें कौन से कॉलेज प्रीफर करना चाहिए, हमें कौन से कोर्सेज प्रीफर करना चाहिए, ऐसे लाइफ में वैल्यू एड करने वाले ऐसे कई सारे वीडियोस आने वाले हैं। आपकी एकेडमिक लाइफ के हर स्टेप पे मैं आपको गाइड करने के लिए तैयार हूँ। अच्छे अच्छे वीडियोस, लाइफ में कुछ वैल्यू एडिशन हो, ऐसे वीडियोस मैं आपके लिए लाने वाला हूँ। तो make sure you subscribe our channel. Thank you, love you all, bye.